Welcome all of you, कैसे हैं आप? हमने 5th class की EBS की book Looking Around या आसपास के chapter number 19 A Seed Tells A Farmer's Story किसान की कहानी बीज की जुवानी के पहले तीन भागों में जाना की कि आस से कुछ समय पहले किसान अनोगाने के लिए अपने बीज ट्यार करते थे परंतू अब किसान मार्किट से बीज खरीते हैं अब खेती में नई-नई तक्नीकों का प्रियोग किया जा रहा है बेलों के स्थान पर ट्रेक्टर से खेती की जा रही है और सिंचाई के लिए जमीन के अंदर से पानी खींचा जा रहा है खेती करने के लिए पैसों की जुरूरत के लिए बैंक से करजा लिया जा रहा है जबकि मुनाफ़ा बहुत कम हो रहा है या फिर हो ही नहीं रहा आज हम part 4 में कुछ और जानकारी प्रापत करेंगे इसके लिए आप अपनी book का page number 178 open करें या फिर आप इस page को अपनी screen पर भी देख सकते हैं चलो कुछ और जानते हैं दामजी भाई के वेटे हस्मुक के बारे में हस्मुक to changed with the times he is often tense and angry most of the time हस्मुक भी पहले जैसा ना रहा चिर्चिड़ा हो गया his educated son परेश दिद नौट वांट टू फार्मिंग उसका जवान बेटा परेश पल लिक कर खेती का काम नहीं करना चाहता he now started work as a truck driver उसने अब truck चलाने का काम शुरू कर दिया है after all the bank loans still had to be repaid अभी बेंक का करजा चुकाने को है often परेश doesn't come home for days at times he is away for a week कभी रात रात भर घर नहीं लोटता कभी हटे भर भी नहीं two days back when he came home परेश started looking for something वा, he asked his mother where is दादा जी's wooden seed box परसु घर आया तो कुछ दोडनने लगा मा से पुछने लगा बा, दादा जी का वो पुराना वीजो का वक्षा कहा है it will be useful to keep the screws and tools for the truck truck को ठी करने वाले औजा रखने के काम आएगा now, do you understand why I told you my story अब समझें मैंने तुमें अपनी कहानी क्यों बताई ये कौन बोला बला, बाजरे का वीज आपको याद होगा कि वाजरे का वीज अपनी कहानी सुना रहा है कि उसे लकडी के वक्षे में रखा गया था what can happen to हस्मुक's farm after some years आगे चल कर हस्मुक की खेती का क्या हुआ होगा हस्मुक देशी खाद या गोबर की खाद की जगा chemical वाली खाद डाल रहा है और खेतों में सप्रे भी कर रहा है तो उससे क्या होगा तो उसके खेत धीरे धीरे वंजर वंते चले जाएंगे दामजी भाई's son हस्मुक choose to become a farmer like his father दामजी भाई के बेटे हस्मुक ने अपने पिता की तरह खेती करना पसंद किया हस्मुक's son प्रेश is not a farmer what a truck driver why would he have done so हस्मुक का बेटा प्रेश खेती ना करके truck चला रहा है उसने ऐसा क्यों किया हुआ क्योंकि हस्मुक का बेटा educated है वो केती नहीं करना चाह रहा है the seeds were not sure that what हस्मुक was talking about was really progress what do you feel बीज को शक था कि जो हस्मुक के साथ हुआ वो तरक्की नहीं है तुम्हें क्या लगता है क्या तुम भी बीज की तरह ही सोचते हो कि ये तरक्की नहीं है हाँ खेती के ने तरीकों ने कुछ दिनों के लिए तो पैदावार बढ़ाई प्रांतु उसके बाद खर्चे बढ़ गए और किसान करजों के नीचे दपते चलेगे इसलिए क्या इसको तरक्की बोला जा सकता है क्या तुम्हारे आसपास कुछ ऐसे बदलाव हुए हैं जिन्हें तरक्की मानने में कुछ दिखतें भी हैं क्या तो बच्चो आप इसके लिए अपने पेरेंट्स के साथ बात करें या फिर अपने अपीनियन जो हैं वो अपनी कौपी पर नोट करें रीड दा रिपोर्ट फ्रॉम आ निउस्पेपर एंड डिसकस इट अखवार में शपी रिपोर्ट पढ़ो और उस पर चर्चा करो तुज़डे 18 डिसंबर 2007 आंधरा प्रदेश फार्मर्स इन आंधरा प्रदेश है वीन सेंट तो जेल और नॉट वें अबल टू पे बैक देर लोन्स मंगलवार 18 डिसंबर 2007 आंधर प्रदेश यहां के केई किसान खेती में हुए घाटे के कारण बैंक का करजा नहीं चुका पाए हैं उन्हें जेल भेज दिया गया है दे हैड सफर्ड अ बिग लॉस इन फार्मिंग उन्हें खेती में बहुत बड़ा लॉस हुआ है ऐसे ही एक किसान है नालपपा रेडी उन्होंने बैंक से 24,000 पे करजा लिया था यह करजा चुकाने के लिए उन्होंने सहुकार से विभारी ब्याज पर करजा लिया इवन आफ्टर रिपेंग रूपीज 34,000 रेडी कुड नौट रिपे दा इंटायर लॉन कुल 34,000 रुपे देकर भी उनका सारा करजा ना पूरा हुआ रेडी सेस दा बैंक सेंड फार्मर्स तु जेल फार नौट पेंग बैंक स्माल लॉन्स रेडी कहते हैं ये बैंक किसानों को तो छोटा सा करजा ना चुकाने पर जेल भेज रहे हैं पर बड़े ब्यपारी अध्योग पती जो करोणों का करजा नहीं चुकाते उन्हें कुछ नहीं करते नलपा रेडी स्टोरी इस शेर्ड वाई थौजंट सौ फार्मर इन इडिया वार सफरिंग हूज लॉस लॉस देश के सैंकडों किसानों की खेती में हुए घटे की कहाने अंदर पर देश के नलपा रेडी जैसी है The situation is so bad that money farmers see no way out of this except to commit suicide According to government figures 1,50,000 farmers have died like this between 1997 and 2005 This number baby much higher सिरकारी आंकणों के अनुसार इनी कारणों से सन 1997 से सन 2005 तक 1,50,000 किसान अपनी जान खुद ले चुके हैं यह संख्या शायद इससे भी जाद हो बच्चो इस news को पढ़कर आप जानगे होंगे कि farmers की क्या situation हो रही है उनके लिए अपनी खेती बाड़ी को करना और अपने परिवार का गुजारा चलाना कितना मुश्किल हो रहा होगा बच्चो सोचो यदि किसान खेती नहीं करेंगे अन नहीं होगाएंगे तो फिर हमें अनाज कहां से मिलेगा और यदि अनाज नहीं मिला तो सब का पेट कैसे भरेगा हमने इस पार्ट में जाना कि वाजरे के बीज ने ये कहानी हमें क्यों सुनाई क्योंकि हस्मुक के बेटे ने बीज की वो पेटी ढूंडी जिसमें बाजरे के बीज को रखा गिया था हमने ये भी जाना कि हस्मुक का बेटा पल लिखकर खेती बाड़ी नहीं करना चाहता वो ट्रक चलाने लग गया था आगे की बातें अगले पार्ट में जानेंगे थैंक्स अलॉट अलॉट